बिग बॉस सत्रह अपने सो दिनों से अधिक के सफर के बाद अब अपने फिनाले वीक में हैं। रविवार 28 जनवरी को ग्रेंट फिनाले हैं, जहां सल्मान खान शो के विनकी घोशना करेंगे। इस बीच मुनवर फारुकी, अंकिता लोखंडे, अभिशेक कुमार, मननारा चोपडा और अरुन माशिटी के रूप में शो को उसके टॉप माइनस पांच कंटेस्टन्ट मिल गए हैं। अपने फेवरेट कंटेस्टन्ट को विना बनाने के लिए फैंस भी वोट करने में जुड़ गए हैं। सभी टॉप माइनस पांच की शो में जर्नी दिखाएंगे, वहीं रोहित शेटी की भी महमान के तौर पर घर में इंट्री होगी। रोहित यहां कंटेस्टेंट्स से कुछ स्टन्स करवाएंगे और अपने शो, खत्रों के खिलाडी 14 के लिए किसी एक को ओफर देंगे। लेकिन अब जब शो के ग्रेंट फिनाले को महस चार दिन बचे हैं तो हर किसी के जेहन में सवाल यही है कि आखिर बिग बॉस 17 का विनर कौन होगा। विग बॉस के घर के अंदर की खाबर रखने वाले ट्विटर हैंडल दखाबरी निवोटिंग ट्रेंट को लेकर खुलासा किया है। इसमें कहा गया है कि मंगलवार रात तक के वोटिंग के रुझान में टॉप माइनस तीन में अंकिता लोखंडे और अरुन माशिटी नहीं हैं। इसके मुताबिक टॉप माइनस तीन कंटेस्टंट जिन्हें सबसे ज्यादा वोट मिल रहे हैं उनमें टॉप पर मुनवर फारुकी हैं। दूसरे नमबर पर अभिशेक कुमार का नाम है जबकि तीसरे नमबर पर मननारा चोपड़ा हैं। हाला कि इसमें आगे भारी फेर बदल हो सकता है क्योंकि वोटिंग के लिए रविवार 28 जनवरी के दोपहर 12 बजे तक का वक्त है। इसके अलावा पिछले सीजन्स को देखकर यह भी उम्मीद है कि ग्रेंट फिनाले में टॉप माइनस दो की घोशना के बाद मेकस थोड़ी देर के लिए लाइव वोटिंग लाइन ओपन करेंगे। दक हबरी की वोटिंग फ्रेंट की रिपोर्ट इसलिए भी चौंकाने वाली है कि अनकिता लोखंडे टीवी का पॉपुलर चेहरा है। इसके अलावा शो में जो भी हाई वॉल्टेज ड्रामा हुआ है, उसमें अनकिता का बड़ा योगदान रहा है। हाला कि समर्थ और ईशा मालविय की बदमिजाजी के कारण अभिशेक कुमार की पॉपुलेरिटी भी खूब बड़ी है। की फैन फॉलोइंग पहले से भी बहुत अच्छी है। ऐसे में विनके तौर पर उनका नाम सबसे पहले आ रहा है। लेकिन जाहिर तौर पर आखिरी वक्त तक वोटिंग में उंट किस करवट बैठता है, इसको लेकर कुछ भी नहीं कहा जा सकता है। बिग बॉस सत्रह का ग्रेंट फिनाले एपिसोड रविवार 28 जन्वरी की शाम 6 बजे से प्रसारित होगा। देर रात करीब 12 बजे विनके नाम की घोशना होगी। ग्रेंट फिनाले एपिसोड कलर्स टीवी चैनल या OTT पर जियो सिनिमा एप पर देखा जा सकता है।